बेलता रूडी की कैकाडे नगर में शरीवार रात तकरीबन पॉने 12 बजे गणेश साहू नामके गुन्डे की चाकू और पत्था से मार कर हत्या करती गई उनके साथी प्यूश सोन्टक के भी उस लड़ाय में बृतरे से जखनी हो गए मिली हुई सूचना के मताबक दिलीप साहू और प्यूश सोन्टक के रात को बाइक से जा रहे थे तब ही आरोपी गणेश साहू और उसके साथियों ने उन्हें गाड़ी तेज चलाने से रोका और फिर जगड़ा शिरू हुआ जगड़े के दोरान पत्थरों से हमला किया गया जिससे दिलीप साहू की मौथ हो गई और प्यूश सोन्टक के जखमी हो गया इसके बारे में अधिक जानकारी हम पुलिस आयोकतों से जानेंगे पुलिस टेशन बेलतरोरी यहां पर कईकाड़ी नगर है जो सलम एरिया है वहां पर कल रात को पाउने बारा बजे के दर्मैन एक मोटर साइकल चलाते हुए दिलीप शाओ और उसका साती मीत्र प्यूश सुन्टक के दोनों आये थे तो इनको गल्ली में फास्ट गाड़ी चला रहा था तो इनको टोका गाड़ी इतनी फास्ट क्यूश ला दे हुए यह कारण से उनमें बाचवाची हुई और उनमें जगड़ा हुआ फिर बाद में इस जगड़े के बाद उन लोगों ने नीचे के फत्तर उठाए और शेस्तर का वापर गिया और दिलीप शाओ को उसमें मार लगा दिलीप शाओ को हम लोगों ने जीम से होस्पिटल तर्टकार पूलिस ने लेगे गए और उसका जो साथीदार था प्यूश सुन्टक के इसको भी लेगे गए इसमें तीनों भी आरोपी अरेस्ट किये गए है इसमें काउंटर गुना दाखिल हुआ है एक पर 307 और 302 और इसमें अभी थपास शुरू है इसमें मुख्य कारण तो गाड़ी चलाना फास्ट यह था जो गल्ली में गाड़ी चलाना और दूसरा था कि दूसरा अभी गनेश बबलू शाहु करके जो आरोपी अरेस्ट किया है वो उसका साला ही था उसने जीजा को मारा तो इसमें कवटुमबिक वाद भी है जो उन लोगों में था वाइफ और दिलिप शाहु इनमें 2016 से लंबन शुरू थी घरेलू मामला था इस इसमें सालेनी साला भी है जो जीजा को मारा है इसमें जो मुर्तक है मुर्तक पर 302 2016 में सोने गाव पुली स्टेशन में दाकिल था और बाकी जो अभी 11 रूपी इसका कोई क्राइम रेकॉर्ड नहीं है